नमस्कार, मेरा नाम है साहिल और Earthing और लाइटनिंग प्रोटेक्शन के बारे में एक और वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं बात करना चाहता हूं अर्थ रॉड और उनकी Installation प्रोसेस के बारे में। अर्थ रॉड किसी भी earthing system का सबसे मुख्य हिस्सा है और इसलिए हमारे लिए ये जानना बेहद जरूरी है कि अर्थ रॉड को ठीक से कैसे इंस्टॉल करें। इस वीडियो में हम अर्थ रॉड का मतलब, अर्थ रॉड के अलग-अलग टाइप और फंक्शन के बारे में जानेंगे और आखिर में जानेंगे हम अर्थ रॉड को ठीक से कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं फंडामेंटल सवाल से। अर्थ रॉड क्या है? अर्थ रॉड एक ऐसा कंडक्टिंग एलिमेंट है जो जमीन में गहराई तक गढ़ा होता है और जो फॉल्ट करंट को जमीन में जाने में मदद करता है। अर्थ रॉड अलग-अलग तरह के मटेरियल, शेप और साइज में अलग-अलग जरूरतों के अनुसार होते हैं, जिनमें पाइप, प्लेट, रिंग वाले स्ट्रक्चर या एक अर्थ रॉड के रूप में मिलते हैं। अर्थ रॉड एक तरह का earth electrode है और किसी भी earthing system का जरूरी हिस्सा है। अर्थ रॉड को अमेरिका, कनाडा और कुछ दूसरे देशों में ground rod के रूप में भी जाना जाता है। तो यदि किसी को आप अर्थ रॉड की बजाय ground rod कहते सुनते हैं तो कंफ्यूज ना हो। अच्छा, तो अब ये समझते हैं कि अर्थ रॉड का काम क्या है। फॉल्ट करंट किसी भी इलेक्ट्रिकल नेटवर्क में पैदा हो सकता है। इसकी कोई वजह हो सकती है, जैसे कि short circuit, lightning strike, damage हुए इक्विपमेंट्स और कोई भी वजह से ये हो सकता है। ये फॉल्ट करंट सिस्टम से जुड़े किसी भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के लिए हानिकारक हो सकते हैं और इंसानों के लिए भी ये खतरनाक हो सकते हैं। इसीलिए अर्थ रॉड का काम है उस फॉल्ट करंट को इलेक्ट्रिकल सिस्टम से जमीन में सेफ तरीके से ले आना। सिस्टम में एक्स्ट्रा करंट हो तो उसे जमीन में ले आया जाता है और अर्थ रॉड की मदद से न्यूट्रलाइज किया जाता है। इस तरह हम शॉर्ट सर्किट और सिस्टम में इलेक्ट्रिकल डिवाइस को होने वाले नुकसान और बिजली के दूसरे खतरों को टाल सकते हैं। तो चलिए मटेरियल के आधार पर अर्थ रॉड के अलग-अलग टाइप के बारे में समझते हैं। अर्थ रॉड मुख्य रूप से चार प्रकार के होते हैं। पहली सॉलिड कॉपर का, जैसा कि नाम से ही जाहिर है ये कॉपर का ठोस रॉड होती है। दूसरी कॉपर बॉन्डेड, ये स्टील से बना हुआ रॉड होता है और उस स्टील रॉड के ऊपर कॉपर बॉन्डिंग किया जाता है। कॉपर बॉन्डिंग कितनी भी हो सकती है, 25 से दो सौ चौवन या 300 माइक्रोन तक। Stainless steel, stainless steel rod और एक गैल्वेनाइज्ड स्टील रॉड। किस अर्थ रॉड का इस्तेमाल करना है उसका चुनाव कोई पैरामीटर पर निर्भर करता है, जिसमें शामिल हो सकती है सॉइल प्रॉपर्टी, कोरोजन रेजिस्टेंस जो जरूरी है, कॉस्ट और दूसरे फैक्टर्स जो बिजली के कॉन्ट्रैक्टर और कंसल्टेंट तय कर सकते हैं। तो चलिए अब ब्रास टैग की बात करते हैं और इस सवाल का जवाब देते हैं। अर्थ रॉड कैसे इंस्टॉल करें? कोई इलेक्ट्रिकल Installation करते हुए सबसे पहले देखें कि main power supply switch off हो। दूसरी बात, आप उचित टूल, प्रोसीजर और सेफ्टी के लिए पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट का उपयोग करें। अर्थ रॉड के Installation प्रोसेस में जो मटेरियल चाहिए उनमें शामिल है सबसे पहले अर्थ रॉड, फिर अर्थ पिट या इंस्पेक्शन चैम्बर, तीसरी चीज अर्थ रॉड क्लैंप, चौथी चीज अर्थ एनहेंसिंग कंपाउंड, पांचवी चीज खोदने का औजार। नोट, अर्थ रॉड सीधे जमीन में इंस्टॉल की जा सकती है या फिर ग्राउंड रेजिस्टेंस बढ़ाने के लिए अर्थ एनहेंसिंग कंपाउंड का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये सॉइल रेजिस्टिविटी और साइट की कंडीशन पर निर्भर करता है। अब चलिए अर्थ रॉड इंस्टॉल करने के स्टेप्स पर आते हैं। स्टेप वन, Installation के लिए Earthing डिजाइन के आधार पर राइट लोकेशन की पहचान करें। आप एक्सिस Earthing डिजाइन सॉफ्टवेयर का यूज कर सकते हैं ताकि अपने अर्थ रॉड के लिए बेस्ट एरिया को कैलकुलेट कर सकें। सॉफ्टवेयर के बारे में अधिक जानकारी के लिए या एक्सिस की मदद से earthing system डिजाइन करने के लिए हमें ईमेल भेजें। ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। स्टेप टू, 120 मिलीमीटर से 150 मिलीमीटर तक गहराई के डायमीटर का या अर्थ रॉड के बराबर का या उससे गहरा गड्ढा करें। तो एग्जाम्पल के लिए यदि आप 8 फुट का रॉड यूज कर रहे हैं तो आपका गड्ढा कम से कम 8 फीट या इससे और गहरा होना चाहिए। स्टेप थ्री, अर्थ रॉड गड्ढे के बीच में लगाएं। गड्ढे में डालने से पहले रॉड के सारे पैकेजिंग मटेरियल हटा दें। रॉड का नुकीला हिस्सा जमीन पे जाना चाहिए। स्टेप फोर, अर्थ रेजिस्टिविटी बढ़ाने के लिए अर्थ एनहेंसिंग कंपाउंड का यूज बैकफिल के तौर पर किया जा सकता है। इसके लिए जितना जरूरी हो उतना पानी मिलाकर पहले अर्थ एनहेंसिंग कंपाउंड का गाढ़ा घोल बना लें। स्टेप फाइव, घोल को गड्ढे में डालें और उसे पूरी तरह से ऊपर तक भर दें। घोल इस गड्ढे में पूरी तरह से भर जाए, इसलिए घोल डालते समय रॉड को हिलाते रहें। स्टेप सिक्स, आसपास की खाली जगह खुदी हुई मिट्टी से भर दें। स्टेप सेवन, Installation के एक या दो दिन बाद अर्थ रॉड को कंडक्टर से कनेक्ट करने के लिए अर्थ रॉड क्लैंप यूज करें। स्टेप एट, पूरे सिस्टम की रेजिस्टेंस वैल्यू चेक करें ताकि ये तय हो कि आपके प्रोजेक्ट की स्पेसिफिकेशन पूरी कर ली है या नहीं। अर्थ रॉड Installation अब पूरा हो गया है। हालांकि आप एक और स्टेप जोड़ सकते हैं, अर्थ पिट इंस्टॉल करें या अर्थ रॉड के ऊपर इंस्पेक्शन हाउसिंग लगाएं ताकि रॉड का एक्सटर्नल फैक्टर या एनवायरमेंटल कंडीशन से बचाव हो और इंस्पेक्शन और मेंटेनेंस आसान हो। अब आपको अर्थ रॉड के Installation के बारे में पूरी जानकारी मिल गई। इफेक्टिव और सेफ earthing system के लिए समय-समय पर सॉइल रेजिस्टेंस और दूसरे पैरामीटर टेस्ट करते रहें। हमें उम्मीद है कि इस वीडियो की मदद से आप जान गए हैं कि अर्थ रॉड कैसे इंस्टॉल करते हैं। Earthing, लाइटनिंग प्रोटेक्शन और अन्य इलेक्ट्रिकल सेफ्टी से जुड़े और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। यदि आपके मन में अर्थ रॉड Installation से जुड़े कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट करें। अगली बार जो टॉपिक आप देखना चाहते हैं उसके बारे में भी कमेंट कर सकते हैं। और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिल सके।